स्वागत है आप सभी का ipl के दूसरे मुकाबले में। पंजाब किंग वर्सेस दिल्ली कैपिटल के बीच ये ipl का दूसरा मुकाबला खेला जाएगा। इस मैच में भी ड्रीम इलेवन पे महासेल लगा हुआ है, जो कि मेगा ग्रैंड लीग में एक से ग्यारह रैंक तक को सीधा करोड़पति बनने का फिर से मौका दिया जा रहा है। हमने पिछले मैच में भी कहा था कि ये स्टार्टिंग के ही पाँच मैच में ये ऑफर मिलने वाला है, उसके बाद आपको इस तरह का मौका नहीं मिलने वाला है, क्योंकि एक से ग्यारह रैंक तक को एक करोड़ का प्राइज उसके बाद नहीं मिलेगा। तो इसलिए इस मैच को भी ग्रैंड लीग से ही टारगेट करेंगे और ग्रैंड लीग की यूनिक टीम बनाने वाले हैं। तो ग्रैंड लीग की यूनिक टीम बनाने के लिए आपको कुछ बड़े प्लेयर जो आज के मैच में फ्लॉप होंगे उसको ड्रॉप करना है और कुछ लो सिलेक्शन परसेंटेज, जैसा कि चार लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर लेकर आया हूं जिसका इस मैच में अच्छा खासा परफॉर्म आने वाला है। तो आप ऐसे प्लेयर को अपनी टीम में ट्राई करोगे, आपकी टीम अच्छी खासी रैंक कर जाएगी। जबकि आप ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन बनाते हो तो छः फिक्स प्लेयर ऐसा लेकर आया हूँ जिसको आप कॉमन बनाकर बाकी प्लेयर को रोटेट करके ये लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर को ट्राई करके आप आसानी से ग्रैंड लीग की बेस्ट टीम बना सकते हो और अच्छे खासे अमाउंट को विन कर सकते हो। आज के मैच में पिच रिपोर्ट का बहुत बड़ा रोल रहने वाला है, तो पिच रिपोर्ट डिटेल से बात करेंगे कि यहाँ पे बॉलर को ज़्यादा पिक करनी चाहिए या बैट्समैन को, कैप्टन वाइस कैप्टन कौन से सेक्शन के प्लेयर को बनानी चाहिए। फाइनली ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की बेस्ट टीम बनाएंगे जिससे कि आप आसानी से अच्छे खासे अमाउंट को विन कर सकते हो। वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना और हाँ, इस वीडियो में दस हज़ार का गिव अवे लेकर आया हूँ, जवाब आसानी से दे सकते हो क्योंकि इसी मैच से रिलेटेड और इसी वीडियो को शुरू से अंत तक देख लोगे तो आपको जवाब भी मिलने वाला है। ये गिव अवे का विनर पांच रहेंगे और पांचों को दो दो हज़ार का प्राइज मिलने वाला है। तो इसलिए कमेंट जरूर करना और वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देख लेना, जिससे कि आप आसानी से ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की बेस्ट टीम बनाओ और अपने टीम को अच्छे खासे रैंक दिलाकर अच्छे खासे अमाउंट को विन कर सकते हो। साथ में ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की बेस्ट टीम बनाने के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देख लेना। लाइक करने के साथ चैनल सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को दबा देना ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो आपको सीधा नोटिफिकेशन में मिलता रहे। जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो है मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करना, जहां टॉस के बाद कोई भी न्यूज़ अपडेट आते हैं वो तो बताया ही जाता है। साथ में स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे ही मिलती है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में पिन अप कर दिया हूं। आप जाओ मेरे टेलीग्राम लिंक से ही ज्वाइन करना और जैसे ही मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करोगे आप समझो आपकी भी जीत की जर्नी स्टार्ट हो गई। यहाँ पे ग्रैंड लीग की जो टीम मिलती है तो उसमें आप एक आध प्लेयर चेंज करके आप टीम ज्वाइन कर सकते हो, जबकि स्मॉल लीग के पूरे के पूरे प्लेयर को सेम ले जा सकते हो, जिसे किसी भी ओपोनेंट को आप आसानी से हरा सकते हो। जब आप टेलीग्राम पे जाओगे, मेरी टीम देखोगे, आपको खुद ही अंदाजा हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर लिए होंगे। वीडियो स्टार्ट करते हैं। पिच रिपोर्ट की बात करें, महाराजा यादविंद्र सिंह स्टेडियम में ये मैच खेला जाएगा। इस ग्राउंड पे टी ट्वेंटी के टोटल तेईस मैच खेले गए हैं, जिसमें फर्स्ट बैटिंग करने वाले पंद्रह और सेकंड बैटिंग करने वाले आठ मैच को विन किए हैं। तो यहाँ पे टॉस बहुत बड़ा रोल रहता है, जो टीम पहले बैटिंग करते हैं उनको जीतने की ज़्यादा संभावना रहता है। वैसे इस ग्राउंड पे पेसर बॉलर को ज़्यादा सपोर्ट है स्पिनर की अपेक्षा, स्पिनर को थोड़े कम रहते हैं। लेकिन इस ग्राउंड पे एवरेज स्कोर एक सौ सत्तर का है, जो कि बैटिंग के लिए काफ़ी अच्छा है। इस ग्राउंड के हाई स्कोर दो सौ अड़तीस का है दो विकेट पर, जबकि लो स्कोर तिरपन पे पूरी टीम ऑल आउट हो चुके हैं। स्कोरिंग पैटर्न देखोगे तेईस मैच में एक सौ पचास के अंदर जो मैच खेले गए हैं चौदह मैच खेले गए हैं, जबकि एक सौ पचास से एक सौ सत्तर तीन मैच और 170 से 190 पाँच मैच और 190 प्लस जो कि एक ही मैच खेले गए। तो नॉर्मली जिस तरह की टीम है तो हो सकता है इन्हीं बीच में जो है इस मैच में रन देखने को मिल सकता है। नॉर्मली आप 170 मान सकते हो क्योंकि ये ipl का मैच है और ये जो पिच बनता है ना वो ipl के लिए स्पेशल बनाया जाता है बैटिंग के सपोर्ट में, वो भी स्टार्टिंग का है तो स्टार्टिंग के मैच में रन बनते ही बनते हैं, बैटिंग के सपोर्ट में पूरा पूरा बनाया जाता है। तो इस मैच में आप 170 या 180 आप मान सकते हो, ये आपका एवरेज स्कोर रहेगा। वैसे दोनों टीम के कंपेयर को देखोगे तब आप समझ लेना कि कौन सी टीम मैच को विन करने वाले हैं। वैसे लास्ट के मैच का बात करें इस ग्राउंड का, इस ग्राउंड पर रिसेंट में जो कुछ मैच खेले गए हैं दिल्ली और विदय के बीच, तो यहाँ पे एक सौ छिहत्तर रन मारे थे दिल्ली की टीम छह विकेट पर, विदय की टीम नौ विकेट गवा गए थे एक सौ सैंतीस पे। यहाँ पे पेसर को दस विकेट, स्पिनर को पांच विकेट मिला। उससे पहले मुंबई और बड़ौदा के बीच मैच हुआ, मुंबई की टीम एक सौ अड़तालीस रन मारे आठ विकेट पर और बड़ौदा की टीम सात विकेट एक सौ उनचास रन बना दिए, चेस कर लिए थे। उससे पहले राजस्थान और महाराष्ट्र के बीच मैच हुआ, राजस्थान एक सौ इक्यासी रन बनाए चार विकेट पर, महाराष्ट्र की टीम लॉस कर गए मैच नौ विकेट एक सौ अट्ठाईस रन पे ही नौ विकेट गवा गए। उससे पहले बंगाल और झारखंड के बीच मैच हुआ, यहाँ पे झारखंड की टीम एक सौ बहत्तर रन बनाए थे छह विकेट पर और बंगाल की टीम मैच को लॉस कर गए आठ विकेट गवा गए एक सौ तिरपन पे ही। तो नॉर्मली देख रहे हो कि यहाँ पे पेसर को ज़्यादा विकेट मिल रहा है लेकिन यहाँ पे स्पिनर को भी ज़्यादा विकेट मिलते हैं, लेकिन इस मैच से डिफरेंट मैच रहेगा ipl का। ipl में बैटिंग अच्छे खासे हो जाएंगे तो उसका कंपेयर दिखाऊंगा। वैसे इन दोनों के बीच जो हेड टू हेड मैच खेले गए हैं टोटल बत्तीस मैच और दोनों का जो मैच जीतने का रेशियो है वो बराबर का है, सोलह सोलह मैच दोनों मैच दोनों टीम मैच को विन की है। वैसे देखें तो लास्ट के पाँच पाँच मैच का रिकॉर्ड, तो पंजाब लास्ट के पाँच मैच में सिर्फ एक मैच को विन की है, वही दिल्ली लास्ट के पाँच मैच में दो मैच को विन किए थे। तो ये दोनों टीम का पिछले साल का रिकॉर्ड था। पंजाब के पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की बात करें, शिखर धवन के साथ जॉनी बेयरस्टो जो कि ओपनिंग करने वाले हैं, पी सिंह है, टाइड है, लिविंगस्टन है, Jitesh Sharma, Sam Curran, Harshal Patel, H Brar, Rabada, Arshdeep Singh. तो ये इनके पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है। इनकी तरफ से प्लेयर लेने से पहले पावर प्ले और डेथ के बॉलर की बात करें तो अर्शदीप सिंह के साथ सैम करन और रवाडा जो कि पावर प्ले में बॉल करेंगे और यही बॉलर हैं जो कि अर्शदीप सिंह, करन और रवाडा डेथ में करने वाले हैं। इनकी तरफ से मैं कौन कौन से प्लेयर को लूंगा वो बता देता हूं। देखो जनरली दोनों अपना तो सेफ रहेंगे ही, दोनों अच्छे प्लेयर हैं। वैसे धवन पूरे साल ipl के बाद कोई भी मैच नहीं खेले हैं तो रिसेंट में वैसे सेफ ऑप्शन है। ब्रेस्टो कई सारे मैच खेले हैं लेकिन रिसेंट में इनका हाल सही नहीं है, लेकिन ipl में ये काफ़ी अच्छा खेलते हैं। तो ये दो प्लेयर तो रहेंगे ही स्मॉल लीग की टीम में, साथ में सैम करन रहेंगे, लिविंगस्टन रहेंगे और यहाँ पे रवाडा रहेंगे। तो इनकी तरफ से मैं पांच प्लेयर को लूंगा, लेकिन यहाँ पे टॉस फैक्टर रहता है, जिनकी टीम टॉस जीतती है तो पंजाब जीतते हैं। तो यहाँ पे मेरे फेवरेट हर्षल पटेल रहते हैं, तो मैं इनकी तरफ से छः प्लेयर लूंगा और हर्षल पटेल मेरे टीम में आ जाएंगे। तो ये छः प्लेयर मेरे टीम में रहेंगे और छः प्लेयर इनकी तरफ से जो लूंगा उसके लिए मैं आपको स्टैट दिखा दूं तो यहाँ पे शिखर धवन और जॉनी बेयरस्टो ओपनिंग करेंगे। आप इनका रिसेंट परफॉर्म देखोगे, लास्ट के मैच में निन्यानवे, उससे पहले उन्नीस, उससे पहले पैंतालीस, उससे पहले उनचालीस, सत्रह। तो ये तो रिसेंट का परफॉर्म था। ऑल ओवर मैच का आप परफॉर्म देख सकते हो। जबकि हेड टू हेड की बात करें तो अगेंस्ट में चार मैच खेले अभी तक, जिसमें पैंतीस ही रन बना पाए हैं पूरे चार मैच में, जिसका एवरेज स्कोर आठ का बनता है, तो अगेंस्ट में फ्लॉप चले जाते हैं, तो इसलिए इसका प्लेयर बैटल दिखाऊंगा कि आखिर इसको आउट कौन करते हैं, कौन से प्लेयर अगेंस्ट के बॉलर परेशान करते हैं, तो उसको देख लेना। जबकि वेन्यू का इनका परफॉर्म नहीं है, जबकि स्मॉल लीग के लिए सेफ है, लगभग सारे ओपोनेंट लेकर आएंगे तो आप भी लेकर जा सकते हो, वैसे ड्रॉप भी कर सकते हो जब प्लेयर के बैटल देखोगे। जबकि अगले प्लेयर जॉनी बेयरस्टो है, रिसेंट परफॉर्म देखोगे ये लास्ट के कुछ मैच में फ्लॉप गए हैं, उससे पहले काफ़ी अच्छा कर रहे थे। जबकि ऑल ओवर मैच का देख सकते हो, हेड टू हेड छः मैच खेले हैं और इनका छत्तीस का एवरेज है, तो अगेंस्ट में ये अच्छा परफॉर्म करते हैं, वेन्यू पे कोई मैच खेले नहीं है। स्मॉल लीग के लिए दोनों सेफ है, ग्रैंड लीग में आप बेयरस्टो के साथ जा सकते हो धवन को ड्रॉप करके। अगले प्लेयर प्रभ सिमरन है, जिसका आप रिसेंट परफॉर्म देख सकते हो नौ बीस जीरो तीस चौंतीस, तो ये इनका रिसेंट परफॉर्म है। ऑल ओवर मैच बीस मैच खेले इक्कीस के एवरेज से रन बनाए हैं, जबकि अगेंस्ट में तीन मैच खेले हैं एक सौ सैंतीस रन है और पैंतालीस के एवरेज से रन बनाए। तो देखो ये आपके ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हो सकते हैं, ये इनका सिलेक्शन काफ़ी लो रहने वाला है। फर्स्ट डाउन बैटिंग करेंगे प्रभ सिमरन, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ग्रैंड लीग में ट्राई जरूर करना। वैसे टीम बनाऊंगा तो आपको ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी, लो सिलेक्शन और सारा प्लेयर के बारे में बताऊंगा। वैसे टाइड है जो कि रिसेंट परफॉर्म इनका भी देख सकते हो, एवरेज है, ऑल ओवर सात मैच खेले हैं, सैंतीस के एवरेज से रन बनाए हैं, जबकि वेन्यू हेड टू हेड एक मैच खेले हैं, पचपन रन बनाए थे एक ही मैच में, तो वैसे ये भी ठीक है, एक मैच से अंदाजा नहीं लगा सकते। अगले प्लेयर की बात करें लिविंगस्टन है, रिसेंट परफॉर्म देखोगे तीस दो छः बारह, तो फ्लॉप रिसेंट के हिसाब से जा रहे हैं। वैसे बॉलिंग से बैकअप रहता है, ऑल ओवर बत्तीस मैच खेले हैं ipl के, जिसमें आठ सौ अड़तीस रन बनाए थे अट्ठाईस के एवरेज से, और यहाँ पे हेड टू हेड छः मैच खेले हैं जिसमें सोलह के एवरेज से रन बनाए हैं, वेन्यू पे मैच नहीं खेले। अगले प्लेयर जितेश शर्मा है, रिसेंट परफॉर्म देखोगे बारह चौवालीस जीरो पाँच, वैसे ipl के चौबीस मैच खेले हैं जिसमें पच्चीस के एवरेज से रन बनाए हैं, अगेंस्ट में चार मैच खेले हैं बीस के एवरेज से रन बनाए हैं, तो आप चाहें तो ले जा सकते हैं। वैसे परफॉर्म वैसे मैं टीम पे प्लेयर का परफॉर्म वैसे मैं टीम पे क्लियर करूंगा कौन से प्लेयर फ्लॉप जाएंगे और किसे अपने टीम में रखनी चाहिए। वैसे सेम करन अगले प्लेयर की बात करें तो रिसेंट परफॉर्म तो काफ़ी गजब का हर एक मैच में परफॉर्म कर रहे हैं। ipl 45 मैच खेल चुके हैं अभी तक, बयालीस विकेट है, हेड टू हेड सात मैच खेले हैं, आठ विकेट है, वेन्यू का कोई एक्सपीरियंस नहीं है। अगले प्लेयर हर्षल पटेल है, रिसेंट परफॉर्म देखोगे लास्ट के पाँच मैच में तो एक मैच में कुछ परफॉर्म नहीं आया, दूसरे मैच में भी फ्लॉप, उससे पहले एक विकेट, उससे पहले एक विकेट, जबकि ipl के काफ़ी मैच खेल चुके हैं और ipl में अच्छे खासे विकेट मिलते हैं। हेड टू हेड पांच मैच खेले हैं, पांच विकेट है, वेन्यू का कोई एक्सपीरियंस नहीं है। अगले प्लेयर की बात करें बरार हैं, रिसेंट परफॉर्म देखोगे काफी गजब है, हर एक मैच में विकेट तो निकाल ही लेते हैं। ipl के टोटल 26 मैच खेल चुके हैं, 18 विकेट है, हेड टू हेड पांच मैच में पांच विकेट है। अगले प्लेयर रवाडा है, रिसेंट परफॉर्म ठीक है, हर एक मैच में विकेट है, जबकि ipl के टोटल उनहत्तर मैच खेल चुके हैं, एक सौ छह रन है, हेड टू हेड तीन मैच में एक ही विकेट है, तो इसलिए इसको आप ग्रैंड लीग में ड्रॉप कर सकते हो। स्मॉल लीग के लिए सेफ है, आपके ओपोनेंट लेकर आएंगे और विकेट टेकर टाइप के हैं, कभी भी विकेट निकाल लेते हैं, तो इसलिए रिस्की हो सकता है। अगले प्लेयर अर्शदीप सिंह है, रिसेंट परफॉर्म देख सकते हो कि लास्ट के मैच में चार विकेट निकाले, उससे पहले जीरो जीरो दो एक, तो इस तरह का परफॉर्म रहता है। ipl में इक्यावन मैच में संतावन विकेट है, हेड टू हेड छः मैच में चार विकेट है। तो ये थे पंजाब के प्लेयर के स्टेट। दिल्ली के प्लेइंग इलेवन की बात करें तो पृथ्वी शाह के साथ डेविड वार्नर ओपनिंग करेंगे, मिचेल मार्श है, पंत है, साथ में स्टूब है, अक्षर पटेल है, ललित यादव है, कुलदीप यादव है, खलील अहमद नॉर्किया है और मुकेश कुमार है। तो ये इनके पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है। इनकी तरफ से कौन कौन से प्लेयर मेरे टीम में रहेंगे, उससे पहले पावर प्ले और डेथ के बॉलर की बात करें तो यहाँ पे मुकेश कुमार के साथ खलील अहमद और नॉर्किया जो कि पावर प्ले में बॉल करेंगे। साथ में डेथ की बात करें तो मुकेश कुमार के साथ खलील अहमद और नॉर्किया, तो मतलब सेम सेम बॉल करने वाले हैं। जो स्टार्टिंग में बॉल करेंगे वही डेथ में भी करने वाले हैं। वैसे इनकी तरफ से मैं अपने टीम में पांच प्लेयर को लूंगा, जबकि इनकी टीम टॉस जीत के पहले बैटिंग लेते हैं तो इनकी तरफ से छः टीम छः प्लेयर को लेने वाला हूं। वैसे पृथ्वी शाह और डेविड वार्नर दोनों ओपनर हैं, दोनों अच्छे हैं, आप इन दोनों में कोई एक को ले लेना। वैसे देखो कि डेविड वार्नर का भी ठीक नहीं है, लेकिन बड़े प्लेयर हैं, आप तीनों टॉप के ले जा सकते हो क्योंकि मिचेल मार्श वैसे भी सेफ हो जाते हैं। अगले प्लेयर की बात करें तो आप अक्षर पटेल को ले लेना और यहाँ पे आपके नॉर्किया और कुलदीप यादव रहेंगे। तो ये आपके पांच प्लेयर हो सकते हैं जो कि दो टॉप के और साथ में नॉर्किया, कुलदीप यादव, आप चाहें अक्षर पटेल को ले सकते हो। तो ये पांच प्लेयर आपके टीम में हो जाएंगे, लेकिन इनकी तरफ से मैं क्यों इनको ले रहा हूं उसको आप देख लेते हो। तो देखो पृथ्वी शाह है, रिसेंट रिसेंट परफॉर्म देखोगे लास्ट के पांच मैच में एक ही मैच में परफॉर्म है। ipl के इकहत्तर मैच में इनका काफ़ी गजब का परफॉर्म रहता है, चौबीस के एवरेज से रन बनाए हैं, जबकि हेड टू हेड पांच मैच खेले हैं, ग्यारह के एवरेज से रन बनाए हैं। अगेंस्ट में फ्लॉप रहते हैं, जबकि डेविड वार्नर हैं, रिसेंट परफॉर्म पूरी तरह से फ्लॉप है। ipl के काफ़ी मैच खेल चुके हैं और काफ़ी गजब भी रहता है, तैंतालीस के एवरेज से एक सौ छिहत्तर मैच में इनका रन है, तो काफ़ी अच्छा है। हेड टू हेड उन्नीस मैच में तिरपन के एवरेज से रन है, तो आंख बंद करके ले जा सकते हो। और हेड टू हेड जबकि वेन्यू का कोई एक्सपीरियंस नहीं है। अगले प्लेयर की बात करें मिचेल मार्श हैं, रिसेंट परफॉर्म रन के साथ विकेट, वैसे विकेट अच्छे खासे निकालते हैं, रन भी कभी कभी बनाते हैं एक बड़े लेवल पे। ipl के बत्तीस मैच में इनका बाईस के एवरेज से रन है और छत्तीस विकेट है। अगेंस्ट में तीन मैच में इनका सोलह के एवरेज से रन है, तीन विकेट है। वेन्यू का कोई मैच नहीं खेल पाए हैं। जबकि अगले प्लेयर पंत हैं, रिसेंट परफॉर्म एक एवरेज है, कुछ बड़ा नहीं कहोगे कुछ छोटा नहीं कहोगे। जबकि ipl के टोटल संतानवे मैच खेल चुके हैं, पैंतीस के एवरेज से रन बनाते हैं। हेड टू हेड नौ मैच में इनका अठारह के एवरेज से रन है, तो आप देख लेना। वैसे टीम पे बता दूंगा किसी अपने टीम में लेकर चलना है। अगले स्टूब है जो कि रिसेंट परफॉर्म देख सकते हो, एक एवरेज चल रहा है, अच्छे खासे चल रहा है। वैसे ipl के टोटल चार मैच खेल चुके हैं, नौ के एवरेज से रन बनाए हैं, जबकि हेड टू हेड वेन्यू कोई मैच नहीं खेले। अगले प्लेयर अक्षर पटेल है, रिसेंट परफॉर्म देख सकते हो, लास्ट के दो मैच में फ्लॉप है, उससे पहले परफॉर्म अच्छा खासा आ रहा था, जब ले जा सकते हो, प्लेयर भी अच्छे हैं। अगले प्लेयर ललित यादव है, रिसेंट परफॉर्म देख रहे हो कि लास्ट के दो मैच में परफॉर्म किए हैं, बैटिंग से, विकेट से नहीं किए हैं, जबकि ipl के उन्नीस मैच में इनका बाईस के एवरेज से रन है। अगले प्लेयर नॉर्किया है, रिसेंट परफॉर्म लास्ट के दो मैच में ये भी फ्लॉप है, जबकि ipl के टोटल चालीस मैच में इनका तिरपन विकेट है और हेड टू हेड एक मैच खेले हैं, कोई विकेट नहीं मिल पाया, जबकि वेन्यू पे किसी भी प्लेयर का परफॉर्म नहीं है, मतलब कि इस ग्राउंड पर मैच ही नहीं खेले हैं। अगले प्लेयर की बात करें कुलदीप यादव है, रिसेंट परफॉर्म।
ठीक नहीं है, फ्लॉप है। वैसे ओडीआई में काफ़ी कहर मचाए हुए हैं, तो उस कंडीशन में विकेट निकालते हैं, तो इसको आप सेफली ले जा सकते हो। लगभग सारे लोग लेकर आएंगे। ipl के इकहत्तर मैच में इनका बहत्तर विकेट है, हेड टू हेड चार मैच में तीन विकेट है। अगले प्लेयर खलील अहमद है, रिसेंट परफॉर्म देखोगे तो दो विकेट, दो विकेट, तीन विकेट इस तरह से निकालते हैं। अगला ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी मेरा ट्रम्प ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी खलील अहमद ही होने वाला है, क्योंकि लगभग लोग इनको इग्नोर करेंगे। मैं अपने टीम में लेकर चलने वाला हूं और इनका ipl का काफ़ी एक्सपीरियंस है, तैंतालीस मैच में अड़तालीस विकेट है, हेड टू हेड तीन मैच में पाँच विकेट है, तो हेड टू हेड में भी परफॉर्म करते हैं। अगले प्लेयर की बात करें मुकेश कुमार, जो कि काफ़ी गजब के प्लेयर हैं और एकदम से कंसिस्टेंट है। इनका भी सिलेक्शन काफ़ी लो रहेगा, इसको भी आप ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी बना सकते हो ग्रैंड लीग में, जबकि ऑल ओवर दस मैच खेल चुके हैं ipl के, जिसमें अच्छे खासे विकेट निकाले हैं और हेड टू हेड वेन्यू का कोई एक्सपीरियंस नहीं है। तो ये थे दोनों टीम के प्लेयर के स्टेट। अब बात करते हैं मेन पॉइंट की, प्लेयर के बैटल की। तो वैसे पंजाब की तरफ से जो ओपनिंग करेंगे धवन, जो कि दिल्ली की तरफ से बॉलर कौन-कौन से हैं जो परेशान, परेशान करते हैं, हमने आपको दिखाया कि अगेंस्ट में ये परफॉर्म नहीं करते हैं। तो आप देख सकते हो कि धवन है जो कि ओपनिंग करते हैं, जिसको कुलदीप यादव अभी तक सैंतीस बॉल पे दो बार आउट कर चुके हैं। जितेश शर्मा है जिसको इकतीस बॉल पे तीन बार, तो जितेश शर्मा सबसे ज़्यादा परेशान करते हैं। तो आप जितेश शर्मा को रखकर आप धवन को ड्रॉप कर सकते हो। उसके बाद खलील अहमद है जो कि छब्बीस बॉल पे एक बार आउट कर चुके हैं। अगले प्लेयर जॉनी बेयरस्टो है जिसको नॉर्किया तेरह बॉल पे एक बार, खलील अहमद नौ बॉल पे एक बार और कुलदीप यादव चार बॉल पे आउट नहीं कर पाए हैं गेस्ट में। जबकि अगले प्लेयर प्रभ सिमरन है जो कि ईशांत शर्मा छब्बीस बॉल पे एक बार, खलील अहमद उनतीस बॉल पे एक बार, अक्षर पटेल बीस बॉल पे एक बार। अगले प्लेयर की बात करें लिविंगस्टन है जिसको परेशान ईशांत शर्मा अठारह बॉल पे तीन बार, मुकेश कुमार तेरह बॉल पे एक बार, कुलदीप यादव चौदह बॉल पे एक बार। तो लिविंगस्टन को भी देखोगे मुकेश कुमार काफ़ी ज़्यादा बार परेशान कर चुके हैं, ईशांत शर्मा भी परेशान किए हैं। तो ये थे पंजाब के प्लेयर के बैटल। अब देख लेते हैं दिल्ली के प्लेयर के बैटल पंजाब के बॉलर का। तो यहाँ पे पृथ्वी शाह है, रिसेंट परफॉर्म सारा कुछ दिखाई दिया, जबकि जिसको परेशान सेम करन तेईस बॉल पे एक बार आउट कर चुके हैं, अर्शदीप सिंह बाईस बॉल पे एक बार, राहुल चहर है बीस बॉल पे एक बार आउट कर चुके हैं। अगले प्लेयर डेविड वार्नर है जिसको परेशान रवाडा सैंतालीस बॉल पे तीन बार आउट कर चुके हैं, सेम करन अड़तालीस बॉल पे दो बार और क्रिस वुक्स है जो कि अट्ठाईस बॉल पे एक बार आउट कर चुके हैं। अगले प्लेयर मिचेल मार्श है जिनको परेशान रवाडा नौ बॉल पे एक बार आउट कर चुके हैं, राहुल चहर नौ बॉल पे एक बार और अक्षर पटेल है सात बॉल पे एक बार। अगले प्लेयर की बात करें ऋषभ पंत है, रिसेंट परफॉर्म देखोगे तो मतलब पूरी तरह से फ्लॉप ही है और कुछ खास है नहीं। तो ये थे दोनों टीम के प्लेयर के बैटल। अब चलते हैं मेन पॉइंट पे। इस मैच के की प्लेयर की बात करें तो की प्लेयर में हमने Shikhar Dhawan, David Warner, Mitchell Marsh, Sam Curran, Rishabh Pant और साथ में रवाडा, अक्षर पटेल को रखा हूं। यहाँ पे पंत को थोड़ा सा ड्रॉप कर सकते हो, इंजरी काफ़ी तगड़ी थी, या हो सकता है ऐसा भी कि ठुकाई भी अच्छे कर, से कर दे, प्रैक्टिस तो ज़रूर करते होंगे।
तो हो सकता है कि अच्छे खासे रन बना दे। तो ये वो प्लेयर है जो स्मॉल लीग के टीम में ड्रॉप नहीं करना, इनका परफॉर्म आने की ज़्यादा से ज़्यादा संभावना है। कैप्टन की बात करें तो आप शिखर धवन, मिचेल मार्श और सैम करन जो सबसे बेस्ट ऑप्शन स्मॉल लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन रहेंगे। जबकि ग्रैंड लीग की बात करें तो ग्रैंड लीग में प्रभ सिमरन, खलील अहमद और अर्शदीप सिंह और साथ में आपको दो प्लेयर और भी दूंगा जो कि टीम बनाने के वक्त जो आपकी ग्रैंड लीग की टीम को रैंक करा सकता है। अगर आपकी टीम वन रैंक पे नहीं भी आया तो भी आप अच्छे खासे अमाउंट को विन कर सकते हैं। गिव अवे का सवाल कर लेते हैं। आपको बताने हैं दो सेक्शन के प्लेयर, जैसे कि बैटिंग सेक्शन और ऑलराउंडर सेक्शन के प्लेयर में दोनों में एक एक प्लेयर के बारे में बताना है कि बैटिंग सेक्शन में कौन से प्लेयर सबसे ज़्यादा रन बनाएंगे और ऑलराउंडर सेक्शन के प्लेयर कौन हैं जो सबसे ज़्यादा पॉइंट देंगे। देखो ऑलराउंडर सेक्शन के प्लेयर चाहे बॉलिंग से पॉइंट दे या बैटिंग से दे, पॉइंट ज़्यादा देंगे, उनका नाम लिखना है। तो सिंपल सा है, आप लिख सकते हो हैशटैग लगा देना और जैसे कि डेविड वार्नर सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले हैं तो डी डब्ल्यू कर देना या डेविड वार्नर पूरा भी लिख सकते हो कितना रन बनाने वाले हैं। सपोज that पचास रन बनाएंगे तो आप पचास लिख देना। उसी तरह ऑलराउंडर सेक्शन के प्लेयर आप लिख देना मिचेल मार्श सपोज that सबसे ज़्यादा रन बनाएंगे तो आप शॉर्ट लिख कर आप आगे लिख देना डेढ़ सौ पॉइंट देंगे तो आप डेढ़ सौ लिख देना या आपके हिसाब से कितना लगाएंगे उसके हिसाब से आप लिख देना। तो बस आप आसानी से आप सवाल का जवाब देकर जिसके आंसर सही रहेंगे तो विनर दो हज़ार का प्राइस पा जाओगे। जिसके विनर पाँच रहने वाले हैं, टोटल दस हज़ार का गिव अवे है, तो पाँच विनर के लिए आप जवाब जरूर करना, आप विनर बन सकते हो। बहुत सिंपल सा सवाल है, वीडियो देख लियो पूरा तो आपको समझ में आ गया होगा कि कौन से प्लेयर का परफॉर्म आ सकता है, क्योंकि सारे परफॉर्म आपको दिखा दिया हूँ, सारे कंडीशन बता दिया हूँ, तो इसलिए कमेंट जरूर करना। भी बात कर लेते हैं लो सिलेक्शन या आप ट्रम्प कार्ड समझ सकते हो जिसको आप आज के मैच में बना सकते हो। देखो विकेट कीपर में आपको है जो कि ग्यारह परसेंट सिलेक्शन है और फर्स्ट डाउन बैटिंग करेंगे, काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, आप इनको ले जा सकते हो, लोग इनको पिक नहीं करेंगे। वैसे विकेट कीपर में पंत और जितेश शर्मा है, तो जितेश शर्मा भी बेस्ट ऑप्शन है, आप इनको ले जा सकते हो या रोटेशन में रख सकते हो। ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी में मैं जिन जिन को ले रहा हूँ उसका दिखा देता हूँ। वैसे पृथ्वी शाह को भी रखा हूँ, वैसे ठीक ठाक इनका सिलेक्शन है। वैसे इस मैच में आपको बॉलिंग सेक्शन में ज़्यादा प्लेयर ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी दिखेंगे। अगले प्लेयर हर्षल पटेल है, इनका भी काफ़ी लो सिलेक्शन है। उसी तरह राहुल चहर है, इनका देख सकते हो सिर्फ तीन परसेंट सिलेक्शन है, काफ़ी बेस्ट प्लेयर है। वैसे स्पिनर को इस ग्राउंड पर उतना हेल्प नहीं है, लेकिन काफ़ी टेक्निकल बॉलर है, इनको विकेट मिल ही जाता है, तो इनको आप ले जा सकते हो और ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी बना सकते हो। लगभग लोग ड्रॉप करेंगे। जबकि खलील अहमद का भी देखोगे एक परसेंट सिलेक्शन है इस ग्राउंड पे, इनका जो डोमेस्टिक मैच जो खेला गया तो उसमें ठीक ठाक परफॉर्म है इसका। तो फिलहाल आप देख सकते हो कि ये ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी है जिसको मैं पांच ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी रखा हूँ जिनका काफ़ी लो सिलेक्शन है। इसमें आप दो या तीन प्लेयर आप टीम में यूज कर सकते हो, खासकर जैसे कि राहुल चहर हो गया, हर्षल पटेल, खलील अहमद। वैसे पृथ्वी शाह को बहुत सारे लोग लेकर आएंगे, तीस से चालीस परसेंट सिलेक्शन है। तो ये चार प्लेयर को आप ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी, ये पांच प्लेयर को ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी लो सिलेक्शन में रख सकते हो। बाकी सेफ प्लेयर की बात करें तो सेफ प्लेयर में तो बहुत सारे ऑप्शन है। वैसे सेफ प्लेयर में की बात करें तो जनरली आप जो है वो डेविड वार्नर को रख सकते हो। बहुत सारे लोग धवन को लेकर आएंगे सेफ प्लेयर में, लेकिन मैं धवन को नहीं रखूंगा सेफ प्लेयर में, डेविड वार्नर को रखूंगा, क्योंकि अगेंस्ट में इनका परफॉर्म अच्छा नहीं रहता है। उसका मैं कारण बता ही दिया, जो कि पीछे बताया हूँ प्लेयर के बैटल में। अगले प्लेयर की बात करें तो सेम करन को रख सकते हो फिक्स प्लेयर में। वैसे मैं पिक करके ही दिखा देता हूँ तो आप क्लियर हो जाओगे। वैसे सैम करन, मिचेल मार्श और अक्षर पटेल को भी रख सकते हो। अगले प्लेयर की बात करें तो यहाँ पे कुलदीप यादव रहेंगे फिक्स प्लेयर में और साथ में आप रवाडा को ले सकते हो। वैसे मेरा छः फिक्स प्लेयर तो हो ही गया, तो ये छः फिक्स प्लेयर है जिसे आप ग्रैंड लीग के ज़्यादा से ज़्यादा टीम में ले जा सकते हो, जबकि स्मॉल लीग के लिए तो सेफ है ही। इसमें स्मॉल लीग में एक भी प्लेयर को अगर ड्रॉप करोगे तो ये समझो आपका लॉस तय है। इनमें अगर प्लेयर परफॉर्म करे ना करे, आपके ओपोनेंट स्मॉल लीग की टीम में लेकर आएंगे, तो इसलिए आपको लेकर जाना है, परफॉर्म करे या ना करे। अब ड्रॉप करोगे जिस प्लेयर का, अगर वो प्लेयर परफॉर्म कर दिए तो आपका सीधा लॉस लग सकता है, तो इसलिए इतना बड़ा रिस्क स्मॉल लीग में नहीं लेना। ग्रैंड लीग में आप ज़्यादा से ज़्यादा ये प्लेयर को ट्राई कर सकते हो। अब चलते हैं, पहले स्मॉल लीग की टीम बना लेते हैं। तो पहले सेफ प्लेयर की मदद से देखो, सबसे ज़्यादा लोग पंत को ही लेकर जा रहे हैं, तो वैसे एक्सीडेंट के बाद कोई मैच खेले नहीं है, तो किस तरह का परफॉर्म रहेगा नहीं रहेगा वो तो नहीं कह सकता। वैसे नेट पे प्रैक्टिस कर रहे थे, परफॉर्म कर सकते हैं, प्लेयर अच्छे हैं और सेफली ले जा सकते हो स्मॉल लीग की टीम में, या आप चाहें तो जितेश शर्मा को भी ले जा सकते हो, ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। फिलहाल पंत को ही ले जा रहा हूँ। अगले प्लेयर जो है वो बेरेस्टो को रखूँगा बैटिंग सेक्शन में, जबकि धवन भी काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। फिलहाल मैं अपने स्मॉल लीग की टीम में भी धवन को जगह नहीं दे रहा हूँ, थोड़ा रिस्क लूँगा। और वैसे वैसे ipl में काफ़ी गजब का परफॉर्म करते हैं। तो तीन प्लेयर जो है वो मैं बैटिंग सेक्शन से ले लिया हूँ, ऑलराउंडर सेक्शन में लिविंगस्टन को ऐड कर दूंगा और बॉलिंग सेक्शन में जैसे कि रवाडा हो गए और यहाँ पे आप लिविंगस्टन को नहीं रखते हो तो आप यहाँ पे हर्षल पटेल को ले लेना या नॉर्किया को अपनी टीम में ले लेना। तो ये आपके इनिशियल टीम हो सकते हैं जो कि नॉर्किया आपकी टीम में हो जाएंगे। तो ये आपकी बिल्कुल सेफ टीम हो जाएगी। इस टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो आपको यूनिक ही लेकर चलना है। देखो डेविड वार्नर भी कंसिस्टेंट नहीं है जो कि आप कैप्टन बना सकते हो, वैसे परफॉर्म बड़ा कर सकते हैं तो आपके ओपोनेंट लेकर भी आ सकते हैं, लेकिन आप अमाउंट थोड़ा ज़्यादा इन्वेस्ट करते हो तो फिर ये आपके लिए सेफ नहीं रहेंगे। तो आप उस कंडीशन में मिचेल मार्श और सैम करन साथ में आपके रवाडा या कुलदीप यादव हो सकते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के। तो ये स्मॉल लीग की टीम है जिससे आप टीम ज्वाइन कर सकते हो। फाइनल टीम तो आपको Telegram पे ही मिलेगा, तो फिलहाल आप टीम ज्वाइन कर लो, बाकी कंडीशन तो सारा समझ ही गए हो। अब ग्रैंड लीग की बात करें, वैसे ग्रैंड लीग की बात करें तो ये मेरी फर्स्ट ग्रैंड लीग की टीम है। देखो बैट्समैन को ज़्यादा फेवर दे देना इस मैच में, क्योंकि ये सेकंड ipl का मैच है और ipl में स्टार्टिंग के मैच में बैटिंग फ्रेंडली जो पिच बनाया जाता है, तो इसलिए बैट्समैन जो है स्टार्टिंग में ठुकाई करेगा। तो जैसे कि डेविड वार्नर हो गए, धवन हो गए और यहाँ पे और भी प्लेयर होंगे जो इनके साथ ओपनिंग करने वाले हैं, जैसे कि बेरेस्टो हैं, बेरेस्टो को जरूर ले लेना और ऐसे प्लेयर को आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। फिलहाल मैं एक टीम यूनिक बनाया हूँ, जनरली लोग इस तरह की टीम बना कर आएंगे। बॉलिंग में यूनिक कर दिया हूँ, जो कि कई सारे प्लेयर पे रिस्क है, जैसे राहुल चाहर, हर्षल पटेल, साथ में आपको और भी कई सारे प्लेयर मिलेंगे जो कि पृथ्वी शाह, जितेश शर्मा। तो इस तरह के तीन चार प्लेयर जो कि काफ़ी रिस्की हैं, तो रिस्क तो लेना ही होगा। फिलहाल ये उतना ज़्यादा यूनिक नहीं है, इसमें आप कैप्टन यूनिक कर सकते हो, सेम करन को कैप्टन और वाइस कैप्टन आप चाहें तो आप पृथ्वी शाह को कर देना, क्योंकि ये भी काफ़ी तगड़ी बैटिंग कर लेते हैं। तो ये आपके यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन हो जाएंगे जो कि आपकी टीम को रैंक करा सकते हैं। तो फिलहाल दोनों टीम के फाइनल प्लेइंग इलेवन है नहीं, जिसके बेस पर मैं फाइनल आपको टीम बता दूं। इसके लिए आपको मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करना होगा, जो कि टॉस के बाद फाइनल प्लेइंग इलेवन के साथ फाइनल पिच रिपोर्ट के हिसाब से आपको ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की बेस्ट टीम मिलती है। तो टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट लिंक से ज्वाइन हो जाना। उम्मीद करते हैं आप टेलीग्राम मेरा ज्वाइन कर लिए होंगे। वीडियो को लाइक कमेंट जरूर कर देना। Okay, thank you.